ध्यान से देखिए, मैं प्रक्रिया में डॉक्टर की सहायता कैसे कर रहा हूँ।
धन्यवाद।
सर, कृपया अपनी आँख खोलिए, सीधे आगे देखिए। डॉक्टर आँखें धोने की प्रक्रिया के साथ अपना काम शुरू करेंगे।
ठीक है। हाँ, जब तक मैं पानी सिरिंज में भरता हूँ, तब तक तुम मरीज़ के दाएँ कान में थोड़ी रुई डालो और मरीज़ के माथे की दाईं ओर किडनी ट्रे भी रख दो। इस ट्रे में आँख धोने के दौरान अतिरिक्त पानी एकत्रित हो जाएगा।
ठीक है, सर। सर, अपनी दाईं ओर थोड़ा सा खिसकिए। हो गया, डॉक्टर।
ठीक है, विजय, अब हम आँख धोना शुरू करते हैं। ठीक है। विजय, आपको आँख के ऊपर सिरिंज दबानी है, ओके? पानी आँख में गिरेगा। ये फटाफट और ज़ोर लगाकर किया जाना चाहिए ताकि आँख में से सारा एसिड बहकर बाहर निकल जाए। ठीक है? देखो इस तरह। विजय, जल्दी से सिरिंज में स्टेराइल वाटर भर दो, हमें और ज़रूरत है। धन्यवाद। अब एसिड आँख से पूरी तरह से बाहर निकल गया है। आपको अब कैसा लग रहा है? बहुत बेहतर डॉक्टर। बढ़िया। मैं आपको कुछ दवाएँ और आई ड्रॉप्स लिख देता हूँ जो आपको जल्दी ठीक होने में मदद करेंगी। विजय, मरीज़ को स्लिट लैम्प पर बैठने में मदद कीजिए।
लगता है कि अब मरीज़ की आँख से एसिड निकल गया है। कभी कभी इस प्रक्रिया में ब्लंट ट्रोमैटिक सुई का प्रयोग पलकों के कोनों के अंदर से और कॉर्निया से एसिड फ्लश करने के लिए किया जाता है। अब डॉक्टर इससे आगे उपचार देंगे। हमारा काम यहाँ पूरा हो जाता है। ओ रुकिए, एक और महत्वपूर्ण काम बाकी है। काम में ली गई चीज़ों का उपयोग के बाद निपटाना। जब तक मैं इस जगह को साफ़ करूँ, तब तक आप क्यों नहीं इस प्रक्रिया को एक बार फिर से चरणबद्ध रूप में देख लेते हैं।